सो uh, दोस्तों काफ़ी लोग मुझे बोल रहे हैं कि भाई एफ एल स्टूडियो कैसे यूज़ करते हैं उसके कुछ लेसन्स बनाओ। मैं सच बताऊं मेरे को एफ एल स्टूडियो के बारे में बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। मैंने अभी अगस्त में स्टार्ट करा है, ठीक है। मैंने अपना नया पीसी बिल्ड कराया था, ये देखो पीछे जो है। तो मैंने कुछ म्यूज़िक बनाकर अपलोड करा था, कुछ Piano और Piano की टोन और कुछ प्लगइन्स यूज़ करे थे मैंने, अलग अलग साउंड्स, और दो तीन मैंने कुछ कई बार अपने लेसन्स में भी वो साउंड्स यूज़ करी हैं। तो और कल भी मैंने कुछ अपलोड करा है वो एक अपने वर्क सेशन पे प्ले करके, जो आपने दूसरा वाला कीबोर्ड देखा था, तब भी सेम काफ़ी सारे कमेंट आए कि भाई एफ एल स्टूडियो में कैसे ये सब करते हैं, थोड़ा इसका आइडिया दो। यार मेरे को प्रोडक्शन प्रोडक्शन के बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं है, प्रोग्रामिंग, साउंड डिज़ाइनिंग मुझे बिल्कुल कुछ नहीं आता। तो बट चलो ठीक है, मैं एक बार ट्राई करके देख लूँगा कि आ, मैं आपको समझा पाऊँ कि मैं कैसे अलग अलग साउंड यूज़ करके वो उसमें म्यूज़िक बना रहा हूँ, जैसे Piano, स्ट्रिंग्स या सिंथ की साउंड हो गई या गिटार की साउंड या मतलब कैसे। तो बट कोई भी श्योरिटी नहीं है कि वो ठीक होगा या गलत होगा, बट आप लोगों के कहने से मैं एक बार ट्राई कर लेता हूँ और इसी बहाने चलो ठीक है, ये है कि थोड़ा एक हमारा कंटेंट भी थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा, क्योंकि ये Piano लेसन्स तो आते ही हैं, ऐसा भी भाई ट्राई करके ठीक है देख लेते हैं, सही लगेगा तो उसको कंटिन्यू कर लेंगे। और जितनी मेरे को नॉलेज है फिर मैं ट्राई करता हूँ शेयर करने के लिए। बाकी और उसमें क्या हो सकता है मुझे थोड़ा और अच्छे से एक्सप्लेन कर दो तो ज़्यादा अच्छा है। आप लोग मतलब एग्जैक्ट क्या चाहते हो, मतलब कि क्या चाह रहे हो मुझे एक बार बता दो, रिकॉर्डिंग से रिलेटेड या अलग अलग साउंड्स को यूज़ करके जो मैंने म्यूज़िक क्रिएट करा था। आ, कुछ टाइम पहले मैंने जो एक वीडियो डाली थी एक खुद की कंपोजिशन करके, जिसका मैंने नाम दिया था मेरी ज़िंदगी पार्ट वन, ठीक है। तो उस पर अभी भी कमेंट्स आते हैं और अभी भी उस पर व्यूज़ आ रहे हैं, लोग अभी भी वो देख रहे हैं और कह रहे हैं कि मज़ा आ जाता है सुन के, कि मतलब ऐसा लगता है कि सुनते ही रहो, ठीक है। तो बट मुझे नहीं पता वो कैसे इतना अच्छा लग रहा है, कैसे बन गया, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। मैंने नॉर्मल Piano प्ले करा, उस पर कुछ साउंड्स और कुछ पैड्स की साउंड साउंड्स और कुछ उसको मिक्सिंग मास्टरिंग करके थोड़ा इस तरीके से करा है। बट ऊपर मुझे सच बताऊँ उसका मुझे कुछ सब ऊपर से जाता है, मेरे को कुछ नहीं आता, मैं सब तुक्के मारता हूँ। तो मैं एक बार एक बार मैं ट्राई करके देख लेता हूँ। आप लोग भी मेरे को थोड़ा बता दो कि भाई क्या एग्जैक्ट हो सकता है और आप मतलब कैसा कंटेंट आप चाह रहे हो, तो मैं एक बार ट्राई कर लूँगा थोड़ा डिफरेंट Piano लेसन्स के साथ साथ कि उसको भी हम कहीं ना कहीं थोड़ा इन्वॉल्व कर पाएँ और हो सकता है कुछ लोगों को सीखने को भी मिल जाए, क्योंकि मैं भी थोड़ा बहुत यार लोगों से हेल्प लेता रहता हूँ या कभी इंटरनेट से हेल्प ले लेता हूँ उसके बारे में जानने के लिए, और उन्हीं को फिर मैं एक्सपेरिमेंट करते रहता हूँ। तो मैं बस इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ, जो Mere dil ki baat है वो मैं आपसे शेयर कर रहा था। ये ये है तो एक बार ठीक है ट्राई करते हैं, और आप आप लोग भी एक बार मेरे को थोड़ा प्लीज़ एक्सप्लेन कमेंट करके बता देना, मैसेज करके कि क्या मतलब करें हम, कैसे करें स्टार्टअप।